Hello everyone, welcome back to Target for IQ. Homosexual and heterosexual relationship को लेकर कुछ ना कुछ न्यूज़ हमें कोर्ट से सुनने को मिली जाती है। सन 2023 यानी पिछले साल केरला हाई कोर्ट ने कुछ ऐसा रिमार्क दिया था जो काफ़ी निंदनीय था। अब उसी से रिलेटेड मैटर आया Supreme Court ने और Supreme Court ने गाइडलाइंस इशू करी हैं। बट गाइडलाइंस समझने से पहले हमें पहले पूरा मैटर का एक ओवरव्यू समझना ज़रूरी है। पहले हम ये जानते हैं होमोसेक्सुअल क्या होता है। होमोसेक्सुअल होता है कि एक ऐसे रिलेशनशिप में दो व्यक्ति जिनका सेक्स सेम है, जैसे लड़की लड़की या लड़का लड़का। अगर लड़की लड़की है तो वो लेस्बियन की कैटेगरी में आएंगी, लड़का लड़का है तो वो गे की कैटेगरी में आएगा, जिसको हम आमतौर पर L G B T Q community में रेफर कर देते हैं। हेट्रोसेक्सुअल रिलेशनशिप होता है दो ऐसे व्यक्ति जो अपोजिट सेक्स में हैं, जैसे लिव इन रिलेशनशिप में भी अगर कोई लड़का लड़की के साथ रह रहा है तो वो हेट्रोसेक्सुअल रिलेशनशिप में आ जाते हैं। अब क्या हुआ, केरला हाई कोर्ट में एक याचिका डली थी, एक लड़की ने डाला था, डाली थी वो याचिका, और उसमें मांगी गई थी कि जो उसके पार्टनर है उसको उसकी फैमिली मेम्बर्स ने अपने घर में बंद करके रखा हुआ है, और उसने हेबियस कॉर्पस की एक पिटीशन यानी रिट डाली थी जिसमें बोला गया था कि उस, उसको कोर्ट के सामने बुलाया जाए। तो केरला हाई कोर्ट ने एक उसकी मदद करने के बजाय उसको ही सुनाना स्टार्ट कर दिया कि आपको काउंसलिंग की ज़रूरत है, आप इस ऐसे रिलेशनशिप में क्यों आए हो, पहले आप खुद जाके काउंसलिंग कराएं फिर कोर्ट के सामने आए। उस याचिका ने जिसने रिट पिटीशन दायर की थी, फिर वो Supreme Court गई, Supreme Court ने मैटर सुना और जो केरला केरला हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया था उस पर स्टे लगा दिया, और Supreme Court ने एक फीमेल ऑफिसर को अपॉइंट किया और उनसे कहा कि जो लड़की यानी जो जिसने रिट पिटीशन लगाई उसकी जो पार्टनर थी जिसको घर में बंद करके रखा था, आप उसके घर में जाए और उससे पूछताछ करें। तो जब वो फीमेल ऑफिसर उस लड़की के घर पर गई तो उस लड़की ने कहा कि मेरे साथ कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की गई है, मैं घर में अपनी मर्ज़ी से हूँ, ना ही मैं अब किसी के साथ रिलेशनशिप में आऊँगी, ये मेरी खुद की मर्ज़ी है। फिर Supreme Court ने कहा कि जब लड़की ने बयान में खुद ही वॉलंटरीली ये चीज़ बोली है तो इसमें जुडिशियल सिस्टम कुछ नहीं कर सकता। तो Supreme Court ने ये सारा मैटर जब सुना तो गाइडलाइंस इशू करी हैं और बोला है कि ये गाइडलाइंस अब से कोर्ट्स ध्यान में रखते हुए अपना ऑर्डर देगी। कैसे? अगर कोई याचिकाकर्ता यानी हेबियस कॉर्पस की पिटीशन डालता है या फिर पुलिस प्रोटेक्शन मांगता है L G B T Q community से रिलेटेड या लिव इन रिलेशनशिप से रिलेटेड, ठीक, तो कोर्ट को अपना ऑर्डर पास करने से पहले कुछ गाइडलाइंस इशू करी हैं और वो गाइडलाइंस कोर्ट को याद आ, अपने फॉलो करते हुए ऑर्डर पास करना है। पहले हम ये जान लेते हैं कि गाइडलाइंस जो इशू करी हैं वो कौन किन किन जजेस ने करी है Supreme Court के। तो हमारे chief justice of India D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala and justice Manoj Mishra, इन तीनों जजेस ने मिलकर गाइडलाइंस इशू करी हैं।
गाइडलाइंस में क्या बोला है? Urgent hearing of habeas corpus and in case of police protection, यानी कि अगर कोई व्यक्ति कोर्ट में जाता है, हैबियस कॉर्पस की रिट लगाता है या पुलिस प्रोटेक्शन की मांग करता है, तो कोर्ट को ये एप्लीकेशन बहुत ही जल्दी सुननी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोर्ट डेट लगा दे कि आप एक महीने बाद या एक हफ्ते बाद आएगा, नहीं, उसमें हियरिंग बहुत ही जल्दी सुननी चाहिए कोर्ट को। दूसरी गाइडलाइन थी, in evaluating the locus standi of a partner, court must not make an inquiry in respect of relationship between the petition and other partner. Court ने बोला कि जो कोर्ट के सामने आ रहा है हैबियस कॉर्पस की पिटीशन लेकर या पुलिस प्रोटेक्शन को लेकर, कोर्ट उससे ये सवाल नहीं पूछेगी कि आप दूसरे व्यक्ति के कौन लगते हो, आप क्या करते हो, ये कोर्ट को नहीं पूछना चाहिए, ये गाइडलाइन में इन्होंने बोला था। तीसरी गाइडलाइन थी टू मेक फ्रेंडली एनवायरनमेंट। अब जो व्यक्ति कोर्ट के सामने आ रहा है उसको कोर्ट को कंफर्ट करना है। क्यों कंफर्ट करना है? कि वो अपनी सारी बात फ्रीली कोर्ट के सामने रख सके। अगर कोर्ट ही उस पर बर्डन बनाएगा तो ये संभावना है कि वो सारी बात कोर्ट के सामने खुल के नहीं रखेगी या नहीं रखेगा। तो कोर्ट को ये सुनिश्चित करना है कि कोर्ट में जो प्रोसीडिंग चलेगी उसका एनवायरनमेंट बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली होना चाहिए। Corpus when produced must be given the opportunity to interact with judge in person and ensures the safety of detained person. Court ने बोला है जो व्यक्ति डिटेन्ड था, यानी जिस व्यक्ति को घर में रखा गया था, अगर वो कोर्ट के सामने आ रहा है तो उसको इतनी अपॉर्चुनिटी यानी इतने चांस देने चाहिए कि वो कोर्ट यानी कोर्ट में जो जज बैठा है उससे वो पर्सनली मिले, उसके साथ और कोई ना हो। ठीक, इस, इस ये गाइडलाइन इशू करने के पीछे ऑब्जेक्टिव क्या है कि जिससे वो अगर जज के सामने वन ऑन वन बात करेगा तो वो फ्रीली बात करेगा, कोई किसी का बर्डन नहीं होगा, किसी फैमिली का बर्डन नहीं, किसी पुलिस वाले का बर्डन नहीं। तो जज ने ये गाइडलाइन में यही बोला है कि जज और जो वो डिटेन्ड पर्सन था उनकी बातें आमने सामने होंगी और कोई नहीं होगा। और ये सुनिश्चित करना भी कोर्ट का काम होगा कि वो जो डिटेन्ड पर्सन है उसकी सेफ्टी का भी ध्यान रखा जाए। No undue influence either from side of police और फैमिली मेंबर्स। इसमें बोला गया है कि जब आप डिटेन पर्सन को कोर्ट में लेकर आ रहे हैं तो ये सुनिश्चित करना भी कोर्ट का काम है कि उस पर अनड्यू इन्फ्लुएंस ना दिया जाए, यानी कोई दो जोर ज़बरदस्ती उस इंसान पे ना करे। कौन? ना तो कोई पुलिस वाला करे ना कोई फैमिली मेम्बर। तो ये गाइडलाइन में इशू किया गया था। फिर the person must be given a comfortable seat, access to drinking water and washroom, कि जो पर्सन कोर्ट में आ रहे हैं अपनी फंडामेंटल राइट को बचाने के लिए, अपने राइट क्लेम करने के लिए, उसको अच्छे से ट्रीट किया जाए, उसको एक कंफर्टेबल सीट प्रदान की जाए, उसको टाइम टू टाइम पानी ऑफर किया जाए, अगर वॉशरूम जाना है तो वॉशरूम जाए, एक फ्रेंडली माहौल कोर्ट में क्रिएट किया जाए, ये गाइडलाइन में इशू किया गया था। Ascertain the age of detained person. अब ये भी कोर्ट को ध्यान रखना है कि जो व्यक्ति को अपने घर में बंद है, किसने बंद कर रखा है, कोई फैमिली मेम्बर हो या कोई रिलेटिव, उस पर्सन की एज कितनी है। ऐसा तो नहीं है कि वो माइनर हो, तो एज डिसाइड, ये एज भी डिटरमाइन करने का काम कोर्ट का है। कोर्ट ये सुनिश्चित करे कि उसकी एज क्या है, उस पर किसी का कोई प्रेशर तो नहीं है, सोशल प्रेशर डाल रखा हो या धमका रखा हो या थ्रेटन कर रखा हो, ये सारी बातों का ध्यान रखते हुए ये गाइडलाइन इशू की गई है। नेक्स्ट गाइडलाइन है no social remark should be made by court. अब जैसे हम सब जानते हैं कि जब जज अपॉइंट होते हैं उनसे पह-, उससे पहले उनकी ट्रेनिंग होती है और उस ट्रेनिंग में उनको एक बेसिक चीज़ बताई जाती है कि जब आप कोर्ट में हियरिंग सुनेंगे तो वो सिर्फ फैक्ट्स और एविडेंस के बेसिस पर होगा, आप अपना कोई पर्सनल व्यू नहीं डालोगे, ठीक, कि मेरे अकॉर्डिंग तो ऐसा है, नहीं, जो आपके सामने फैक्ट्स आए हैं, जो आपके सामने एविडेंसेस आए हैं, आपका डिसीजन उन पे ही होना चाहिए। आपका क्या पर्सनल ओपिनियन है उससे कोर्ट को कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। तो इस, अ, गाइडलाइन में यही बोला गया है कोई सोशल रिमार्क नहीं देना चाहिए कोर्ट को। जब इससे रिलेटेड कोई मैटर आएगा कोर्ट में तो कोर्ट कोई सोशल रिमार्क नहीं देगी कि आपको काउंसलिंग की ज़रूरत है या आप रिलेशनशिप, ऐसे रिलेशनशिप में क्यों आ रहे हो, जब से होमोसेक्सुअलिटी आई है इंडिया में, आ, माहौल ख़राब होता जा रहा है, सोसाइटी बिगड़ती जा रही है, ऐसा कोई जज के मुंह से वर्ड सुनते हुए अच्छा नहीं लगेगा। और ये बात गाइडलाइंस में बोली गई है और हमारे कोर्ट्स को ये बात ध्यान देनी चाहिए। जज during the interaction with the corpus to ascertain their views must not attempt to change or influence the relationship. इसमें ये बात भी बोली गई है कि जब कोर्ट के सामने केस चल रहा है तो ये जज की ड्यूटी है कि वो अपना डिसीजन उस इंसान पे ना थोपे, यानी ऐसा ना बोले कि आप जो इस रिलेशनशिप में आ रहे हो ये गलत है, आपको अपने माँ बाप की बात सुननी चाहिए, आप L G B T Q community में क्यों आए हो, इससे तो सोसाइटी बिगड़ जाएगी। लाइक जो जज का ओपिनियन है केस से रिलेटेड, वो ओपिनियन, अ, जो याचिकाकर्ता है उस पर नहीं थोपनी चाहिए। If detained person expresses their wish to, uh, not go back to their family members then the person must be released immediately. अगर जो डिटेन्ड पर्सन है जब वो कोर्ट के सामने आया और जज और उस पर्सन के सामने जब बातचीत हुई और उस इंसान ने अगर ये बोल दिया कि मैं वापस घर नहीं जाना चाहती या मैं वापस अपने फैमिली मेम्बर्स के पास नहीं जाना चाहती या चाहता हूँ, तो ये सुनिश्चित करना भी कोर्ट का काम है कि उसको इमीडिएटली वहाँ से फ्री किया जाए और उसकी प्रोटेक्शन का भी ध्यान रखा जाए। The above guidelines must be followed. जो ये गाइडलाइंस इशू करी थी कोर्ट ने, Supreme Court ने ये भी बोला है कि अब से इस, इससे रिलेटेड जो भी मैटर कोर्ट्स में आएगा, लोअर कोर्ट, चाहे हाई कोर्ट हो या लोअर कोर्ट्स हो, इन सारी गाइडलाइंस को फॉलो किया जाएगा। ध्यान रखा जाएगा कि जो भी याचिकाकर्ता आया है उसकी फ्रीडम यानी राइट टू फ्रीडम जो है आर्टिकल 21 में, वो उसका ध्यान रखा जाए और एल जी बी टी कम्युनिटी और इलीगल डिटेंशन को भी ध्यान में रखते हुए ये गाइडलाइंस फॉलो की गई थी। आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया हो और नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात जल्दी करेंगे। Thank you.